नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का टील्टी टूर गाइड में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले भारत के आंद्र प्रदेश राजजी के विशाखा पत्नम जीले में सित अर्कू वैली के बारे में कि आप यहां कब जाए कैसे जाए कहां रुके कह में और कुल खर्चों के बारे में यह पूरी कंपीर जानकारी आज मैं आप सभी को इस वीडियो में दूंगी तो चलते वीडियो को स्टार्ट करते और बात करते अर्कू वैली की अर्कू वैली आंद्र प्रदेश के दच्छिड भारती राज्ज में विशाखा पत्नम जी इसके अलावा यहां पर कई फिर्मों की शूटिंग भी और हमेशा यहां पर शूटिंग होती रहती है तो दोस्तो अब बात करें आप अर्कू वैली में कब जा सकते लेकिन यहां पर विजिट करने का सबसे सही समय अक्टूबर से लेकर की मार्श के महीनों का माना जाता है क्योंकि इन महीनों के दोरान अर्कू वैली को गूमने के लिए मौसम का तापमार बहुत ही सुहावना होता है दोस्तो अब बात करें आप अर्कू वैली में कैसे पहुचे वैसे तो आप यहां पे बाई ट्रेन बाई प्लेन और बाई बस बड़े ही आराम से पहुच सकते ह जा रहें तो अर्कू वैली में खुद ही रेलवे स्टेशन है लेकिन यहां पर कुछी ट्रेनेर रुकती है इसलिए आपको विश्याखा पत्नम रेलवे स्टेशन पर ही उतरना होगा जो दिल्ली मुंबई कॉलकता आदी चैसे छोटे बड़े शेरों से काफी अच्छी तर एरपोर्ट विश्याखा पत्नम है जो कि देश के कई बड़े शेरों से काफी अच्छी तरीके से जुड़ा हुआ है जिनके जरीया बड़े आराम से विश्याखा पत्नम एरपोर्ट तक पहुच सकते और यहां से आप बस या टैक्सी लेकर के बड़े ही आराम से अर्कू पहुच सकते जो कि विश्याखा पत्नम से लगबग 107 किलोमेटर की दूरी पर है दोस्तों यदि आप बस से जा रहे तो अर्कू वैली देश के कई छोटे बड़े शेरों से सड़क मार्ग द्वारा काफी अच्छी तरीके से जुड़ा हुआ है जिनके जरीया आप अपने सवाध होता है तो दोस्ता बात रहे कि खानी पीने की है वैसे सजुदा है वैसे अधी होटल में आपको खे पीने की सारी सुदा मिल जाएगी जहां पर भोजन कर सकते लेकिन अगर तो costs मिल जांगे जहां पर आप हरें टाइप कर और यदि आप किसी और जगह का ऑनलाइन टिकट बुक करना चाहते हैं तो मैंने डिस्क्रिप्शन में अच्छी साइट का लिंक दे दिया जिसकी मदद से आप ट्रेन की प्लें की बस की और टूर पैकेज को बुक कर सकते हैं तो दोस्तों बात करें कि आप अरकु वैली में कह जिसका मज़ा लेने के लिए टूरिस्ट यहां पर दूर दूर से आते हैं वैसे तो आप में पर बोर्रा गुफा भी घूमने के लिए जो कि आंदर प्रदेश के विशाका पत्नम जीले में अरकु वैली की अनंतगिरी पहाड़ीयों के बीच में बहुत ही खुबसूरत मुजियम को भी घूम सकते हैं क्योंकि अरकु वैली में बना ये ट्राइवल म्यूजियम परियटिकों के लिए बहुत ही जादा दिल्चस्प जगह है जहां पर टूरिस्ट गुमने के लिए आते हैं और आदिवासियों के दैनिक रहन सेंस, सामाजिक रितिरिवाज इत्या फूलों की विबन और अनोखी प्रजातियों की सुन्दर नर्सरी पेश करता है और यहीं पर बगीचे में ट्री हाउस पत्थर की मुर्दिया और कई आदिवासी कलाकृतिया भी आपको देखने को मिलती हैं इसके अलावा आप चप्राइव वाटरफॉल को भी विजिट कर सकते हैं घाटी से लगबग 5 किलो मिटर की दूरी पर रिस्तित यह वाटरफॉल उन लोगों के लिए एक आदर्श इस्थान है जो दोस्तों और परिवार वालों के साथ अपना कुछ समय शांती से बिताना चाहते हैं और अरकू वैली में गुमने के लिए चप्राइव वा काड़ियों रेलवे ट्रैक और कॉटेज का शांदार द्रिश प्रस्तुत करता है जिसका सुन्दर द्रिश आप सभी देख सकते हैं और दोस्तों ऐसे और भी कई सारे जगह हैं अरकू वैली में जहां पर आप सभी गुमने के भरपूर मजा ले सकते हैं जैसे कि को विजिट करने में आपका कुल खर्चा लगबग 4000-5000 रुपय के आसपास लग सकता है क्योंकि आप वहां पर क्या क्या खरी देंगे कहां कहां रुकेंगे कहां गूमेंगे यह सारी खर्चे आपके पर ही डिपेंड करते हैं तो दोस्तों इस वीडियों को पसंद आयों तो